नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। बिहार की सियासत इस वक्त तेज प्रताप यादव वर्सेस jagdanand singh के मसले को लगातार सुर्खियों में है, लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर है। आपको बता दें कि जेडीयू कार्यालय में मिलन समारोह रखा गया था, जहां पर जेडीयू ने BJP और हम पार्टी को तगड़ा झटका दिया है और BJP और हम पार्टी के कई नेता जो हैं वो जेडीयू में शामिल हो गए हैं। आपको बता दें कि भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य सोनधारी यादव, जो पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं, BJP की रीढ़ की हड्डी समझे जाते थे, उन्होंने अंततः आज जेडीयू ज्वाइन कर लिया है। वहीं हम पार्टी से सत्यनारायण शर्मा ने जेडीयू में एंट्री ले ली है। बाकायदा सोनधारी यादव ने जेडीयू ज्वाइन भी, जेडीयू ज्वाइन भी करी और BJP पर करारा हमला किया और कहा है कि BJP में जो प्रधानमंत्री हैं वो अच्छे आदमी हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन उसके अलावा जितने भी नेता हैं, चाहे वो अमित शाह हों, BJP के प्रदेश अध्यक्ष बिहार में संजय जायसवाल हों या फिर तारकिशोर प्रसाद या सुशील मोदी हों, हर कोई एक जैसा है। ये लोग कार्यकर्ताओं की इज्जत नहीं करते हैं, उनका मान और सम्मान नहीं करते हैं। ये लोग जो हैं झूठ झूठे हैं, धोखेबाज हैं और जालसाज हैं। इसके साथ ही साथ कहा इन लोगों के अंदर जहर भरा पड़ा है, ये लोग विषैला हैं। तो इस तरीके से सोनधारी यादव ने BJP पर करारा हमला बोला है और हम पार्टी के भी सत्यनारायण शर्मा जेडीयू में ज्वाइन कर लिया इन लोगों ने। आपको बता दें कि जब से ललन सिंह जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने तब से एक के बाद एक कद्दावर नेताओं की एंट्री जेडीयू में हो रही है। जैसे ललन सिंह आए थे उसके एक दो दिन के अंदर ही पूर्व मंत्री भगवान कुशवाहा को पार्टी में शामिल करवाया गया और बाकायदा उनको प्रदेश उपाध्यक्ष के पद पर जो है रखा गया। उसके बाद आपने देखा किस तरीके से आरजेडी के पूर्व मंत्री मुनेश्वर चौधरी, जो अलग बात है 2020 के विधानसभा चुनाव में वो जाप पार्टी से चुनाव लड़े थे, लेकिन वो पांच बार आरजेडी से विधायक रहे, दो बार मंत्री रहे और 2015 में जब महागठबंधन की सरकार बनी थी तब वो मंत्री थे। वो उनका जनाधार जो है अपने इलाके में काफी मजबूत है, उनको भी जो है जेडीयू में शामिल करा लिया गया। तो ललन सिंह जो है लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि जेडीयू जो तीसरे नंबर की पार्टी बनी है, मात्र 43 सीटें जो है इस बार जेडीयू की आई है, किसी भी तरीके से जेडीयू के जनाधार को मजबूत किया जाए और इसी को देखते हुए जो भी कद्दावर नेता हैं उनको मान मनोबल के साथ ही अब जेडीयू में एक के बाद एक जो है एंट्री करवाई जा रही है ऐसे नेताओं की। और जेडीयू इस फिराक में है कि जल्द से जल्द जेडीयू जो है अपना कुनबा मजबूत कर ले। 2025 के विधानसभा चुनाव के पहले जेडीयू मजबूत स्थिति में आ जाए, क्योंकि आरजेडी लगातार अपने जनाधार और प्रभाव को बढ़ा रही है। वहीं BJP भी लगातार ये बयान दे रही है कि नीतीश कुमार हमारी दया पर, हमारी अनुकंपा पर मुख्यमंत्री बने हैं और वो 2025 में अकेले विधानसभा चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं। इसी बीच एक बड़ी खबर, जेडीयू में आ, के आज मिलन समारोह में BJP और हम पार्टी के नेताओं की एंट्री हो चुकी है और जेडीयू की लगातार कोशिश होगी कि ऐसे ही कई कद्दावर नेता को जेडीयू में शामिल किया जाए और जेडीयू को मजबूत किया जाए। आप देखते रहें जनता जंक्शन में आपको बिहार की तमाम छोटी बड़ी खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।